हेलो बच्चो वेलकम टू माई यूटूब चैनल आज मैं आपके लिए जानकारी बड़ा वीडियो ले करके आई हूँ बादाम सेहत का खजाना होते हैं और ये यादास को मजबूत बनाते हैं और बहुत ज़्यादा फायदे की चीज है ये बादाम तो आपको बादाम जरूर खाने चाहिए तो इसी पर डिटेल वीडियो ले करके आई हूँ जिन बच्चों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल बटन दबादे जिससे की कोई भी नया वीडियो में डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास आए और आप नही नही जानकारियों को फायदा उटा सकें तो मैं स्टार्ट करती हूँ बादाम खाना दिमाग और सिहत के लिए अच्छा माना जाता है बादाम खाने से दिमाग और दिमाग का विकास और यादस मजबूत होती है और इम्मिनिटी भी बढ़ती है ये बादाम ओमेगा 3 जो एसिड है उसका मूल सुरोत है क्योंकि इसमें बहुत जादा मयगा 3 होता है और ये दिमाग को तेज करता है और शरीर को भी स्वस्त रखता है तो आपको ये बादाम कब और कैसे लेने हैं और कौन-कौन सी क्वालिटी आती है इसमें इस पर मैं बात करूंगी तो इसमें एक तो कैलिफॉर्निया का बादाम आता है ये आपका कैलिफॉर्निया का बादाम है और ये ये मामरा बादाम है ये ऐसे इसकी पैचान बताती है कैलिफॉर्निया का बादाम जो होता है वो डार्क कलर का होता है हलका सा गयरे रंग का फूला पूला बादाम होता यह देखिए उसके ब्लाफ इसकर काफी बड़ा होता है कितना बड़ा साइच का है इसके मकाबले में काफी बड़ा है और यह जादा तर इस तरह ऐसे कर्व में आता है एक नमसीदा कम होता है वर यह माम्रा बादाम है यह से मड़ा हुआ अता है तो यह यह माम्रा बादाम है यह बहुत मेगा आता है प्रहुंककि केलिफोनियाम है कैलिफोनियाम ज्यादा होती है इसकी वादाम के dabei किया जाता प्रहा जेता है इंडिया में भारत में वी इसकी उपज होती है और कश्मीर में गलें तो इसको कितना कितना खाना चाहिए इस पर मैं बताती हूं आपको एक स्वस्त व्यक्ति को वैसे तो एक मुठी बादम खाना चाहिए करीव करीव 30-35 ग्राम होता है एक मुठी बादम पर यह चोटे बच्चों को आप चारिया पांच बादम दे सकते हैं लेकिन यह ऐसे ही मत करता है हमारी इम्म्मिनुटि को हें मतलँ हां पर चाहिए िसलिए इसको बिगआ करो यह खाते हैं अपiros कह सकते आप तो आप इसको सूखा खा सकते हैं लेकिन आपकी इम्मुनिटी में यादि कुछ भी थोड़ी सी प्रॉब्लम है तो आपको यह चिलका पचाने में सहयक नहीं होगा आपका पेट तो आपको यह भिगा कर छिलका हटा करके ही खाना चाहिए इसलिए इसको भिगाए जाता है ऑयल में ही होता है और इसमें क्यों कशेदि का हिए और कि यह क्म होता है कि क्यों क्यों चौन क्वाधाम क्यों ज्यादा होता ह। है तो म?". है कि आपको इसकी कीमत में फरकाएगा क्योंकि ज़्यादातर बादाम जो मार्केट में आते हैं वो ओल के लिए हैं और बादाम मेहा ही के सब्सक्राइब अब ये सर्दियों का मौसम आ गया है हलका सा तो आप इसको भेगा करके हलुआ बना के मतलब भेगा करके इसको पीस लीजिए और भून करके इसको अलुआ बना करके भी खा सकते हैं दूद बादम का दूद बना के भी खा सकती सकते हैं शेयर डाल के तो आप चाहेंगे तो मै में उसकी रेसेपी भी बता दूंगी ज़से बाधम को पीस लीजिए जो बाधम के दूद में बेगा के छिलका भे और पीस के वह दूद जैसा लुकिड हो जाएगा और उसको छान लीजिए अच्छे से और आपका करीब करीब 30-35 ग्राम में आपका एक डिर्ड गिलास दूद बन जाएगा काफी अच्छे से एंड आप उसमें एक चमत शहर डालके आप इसको पीजिए देखिए आप एनर्जी मतलब इतनी जादा एनर्जी मिलेगी कि आप बहुत ज्यादा पावर्फुल मैसूस करेंगे तो यह बहुत ही फायदा करता है यह सर्दियों के उसम में तो काफी जादा फायदा करता है उस आई होप आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा समझ में भी आया होगा कि दोनों बादाम में क्या अंतर है और यह महगा क्यूं है और यह कैलिफॉर्णिया बादाम से महगा क्यूं है मामरा बादाम इसके उपर कहा का होती है इन सब के बारे में मैंने बता दिया ह यह आपको इनके बारे में कोई डिटेल बीडियो चाहिए या कोई रैसिपी चाहिए तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बता दीजिए तो मैं उसी तरह से उसे पूछ सकते हैं तो मैं वह डाल दूंगी तो ओके